प्रदर्शन हो रहे हैं इसी तरह कि धड़ना प्रदर्शन कई बार हो चुके अपने हातों में तरह की तक्ति लिए ये इंसाफ मांग रहे हैं अपना खर मांग रहे हैं और एक बार फिर से यहाँ जेपी होंबाइब इसका घर उसका सपना होता है आपकी जमापुंजी सब उसमें लगी होती है और उसके बाद भी जब इस तरह का रिटन आपको मिलता है तो कैसा लगता है देखिए हमें बहुत खराब लग रहा है हम इतने फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं हमने अपनी लाइफ की पूरी सेविंग जेपी में लगा दिया अपना रिटार्मेंट का पैसा सारा लगा दिया हम कितनी मुश्किल हैं यह सिरफ हम लोग जानते हैं लेकिन इन लोगों को कोई फरक नहीं पड़ता है यह अपने बड़े-बड़े बंगलों में रह रहे हैं उनको क्या पता कि एक आम आदमी की कितन हैं कितने बचारे चले गए हैं हमारे साथी जो इस मकान की सिरफ बेट करते करते हैं दस साल होगे लेकिन मेरे फ्लैट का पता नहीं है मेरे फ्लैट के बिल्कुल पता नहीं है मेरा बेटा आज की रेट में इमाई भी दे रहे हैं और किराह भी दे रहा है और फैमली का खर् तक बने ही नहीं है जिस मंजील पर 30 मंजील उस्टावरें बनी नहीं तक मुझे मालूम नहीं मैंने असी प्रसंट बताए सब्सक्राइब जितने बड़ बड़े बिल्डर से अमर पाली ले यूनिटेक लें और बिल्डर से सब के ओपर पुलिस ने भी एक्षन ले लिया गौ सवाल मौजूदा गवर्मेंट के आगे है कि अब इस मामले में क्या करेगी बहुत लंबे समय से यह मामले जो है सिर्फ इंतिजार में और तारीकों पर ही चल रहे हैं अगर हम अमरपाली की बात करते हैं तो पूरी तरह से मामलाब सुप्रीम कोट के अंदर है उसको लेकर जज्मिंट्स भी आ रहे हैं अब आप क्या सोच रहे हैं कि आपका अगला कदम होगा जेपी और अमरपाली में इतना डिफ्रेंस है कि अमरपाली कंगाल हो चुकी है जेपी के पास इतना लेंड बैंक है और इतना प्रोपर्टी है आप यकिन नहीं मानेंगे कि जितना उनक को इंसल्वेंसी में जाने की जुरूत ही नहीं है अगर हमारी कोई सुनवाई नहीं होगी हम यह माई स्टॉप करेंगे पहले क्योंकि आई डिवी बैंक एक ऐसी अर्चन पैदा कर रही है जिससे हमें 66 परसेंट वोट परसेंटेज हम एचीव नहीं कर पा रहे हैं आप यह मानके चलिए कि मैं दो फिट का हाइट कूच सकता हूं और मेरे लिए बार तीन फिट में सेट कर रखाए चाहे किसी भी कारण बस तो मैं जंप नहीं कर सकता मेरे को सपोर्ट चाहिए सपोर्ट किससे मिलेगा आई डिवी बैंक का 18 परसेंट का शेर है हमारा टोटल होम बाय अगर नहीं सपोर्ट करेगा हम लोग 100% यह माई स्टॉप करने वाले हैं अगर यह माई स्टॉप होगा कुस तो उनको दर्द होगा मैं यह इनिशेटिव में लीड ले रहा हूं अगले एक दो दिन तीन दिन में जुलाई सेकेंड को एक हमारे एक हुआने वाला है फिर उस अगला कदम क्या होगा जिस चीज से इतना दुखी है लंबे समय से लड़ रहे हैं चुटी वाले दिन अपना घर बार छोड़कर यहां पर धूप में धर हैं तो वाके में बहुत बड़ी परेशानी है और इनकी एक ही उम्मीद अब यहां हर तरफ से दिख रही है और वो ह है मौजूदा गवर्मेंट की शायद अगर मोदी सरकार इस मामने में कुछ करे अगर वो चाहे तो बिलकुल हो सकता है इन्हें इनका घर मिल सकता है क्यामरमेन संदीप नामुंटा के साथ पुजराठू शर्मा तो भी ले उस तेलिए उस तो